फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे गोभी और गेहूँ के आटे से एकदम मज़ेदार नाश्ता। तो चलिए दोस्तों, बहुत ही मज़ेदार, एकदम यूनिक बनने वाला है। तो देरी ना करके फटाफट से अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो friends, hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. So दोस्तों, यहाँ पे मैंने एक छोटा गोभी का फूल ले लिया था और मैंने इसको अच्छे से छोटे छोटे पीसेस कर लिए थे और इसको ना अच्छे से वॉश कर लिया था। तो आप देख सकते हैं, बहुत ही साफ़ सुथरा हमारा गोभी है। तो चलिए दोस्तों, अब इसको क्या करेंगे, हम ले लेंगे एक चॉपर। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे हम चॉपर ले लेंगे और चॉपर में हम सारी गोभी इसमें डाल देंगे। इसमें क्या होगा, जब हम चॉप करेंगे ना तो ये इसके ना छोटे छोटे बारीक बारीक करके टुकड़े से हो जाएँगे ना, बहुत ही मज़ेदार नाश्ता बनेगा इससे। तो चलिए दोस्तों, मैंने सारी गोभी इसमें डाल दी है। अब इसका ढक्कन लगा के और इसको अच्छे से चॉप कर लेंगे इस तरीके से। जैसे मैं कर रही हूँ आपको वैसे ही कर लेना है। अगर आपके पास चॉपर ना हो तो आप कद्दूकस भी कर सकते हैं गोभी को। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से चॉप हो चुकी है। तो बिल्कुल दानेदार हमारी जो गोभी है ना हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब क्या करेंगे, इसको एक मिक्सिंग बोल में हम इसको कर लेते हैं ट्रांसफ़र। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने एक मिक्सिंग बोल में ये ट्रांसफ़र कर ली है गोभी। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी लग रही है, बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो चलिए दोस्तों, अब दूसरी तैयारी कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने फिर से चॉपर ले लिया है और यहाँ पे तीन प्याज हमने रफली कट कर ली थी। तो अब इस चॉपर में हम ये प्याज डाल के इसको अच्छे से चॉप करेंगे। तो ये देखिएगा इसमें मैंने सारी प्याज इसमें डाल दी है। अब इसका ढक्कन लगा के इसको अच्छे से चॉप कर लेते हैं। तो गाइस, मैं फिर से आपको रिपीट करके बता देती हूँ, अगर आपके पास चॉपर ना हो तो आप चाकू की मदद से भी छोटे छोटे पीसेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारी प्याज भी चॉप चॉप हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं अपनी गोभी की तरफ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने गोभी ले ली है। तो गाइज़, यहाँ पे हम जो प्याज है ना, वो प्याज हम इसमें डाल देंगे गोभी में। तो इससे ना बहुत ही अच्छा नाश्ता बनता है, एक बार ट्राई ज़रूर करना गाइज़, बहुत ही यमी लगता है। तो फ्रेंड्स, अब क्या करेंगे, प्याज डालने के बाद यहाँ पे हमने हरी मिर्ची ले ली थी। तो जो हरी मिर्ची है ना, उसमें कलर चेंज हो गया है, तो यहाँ लाल हो चुकी है। अब थोड़ा सा हम डाल देंगे यहाँ पे हरा धनिया, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट पड़ता है। तो गाइज़, अब बाइंडिंग के लिए हमने यहाँ पे दो तीन आलू मैंने पहले से बॉईल करके अच्छे से मैश कर लिए थे इनको, तो वो भी डाल देंगे, इससे ना बाइंड हो जाएँगे हमारी गोभी। तो चलिए दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, इसमें मसाला ऐड करेंगे। मसाले में हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और यहाँ पे हम आधी चम्मच डाल देंगे किचन किंग मसाला, एक पिंच करके डाल देंगे हम गरम मसाला। और गाइज़, यहाँ पे मैंने पहले से ही पिज़्ज़ा ऑर्गेनो और चिली फ्लेक मिला लिया था एक साथ ही और डाल देंगे इसको। डालने के बाद ना इसको अच्छे से मिला लेंगे। अच्छा गाइज़, इसमें अगर आपके पास पिज़्ज़ा ऑर्गेनो हो ना तो उसे ज़रूर डालिएगा, उससे ना बहुत ही अच्छा टेस्ट बढ़ जाता है। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हाथों की मदद से मैंने अच्छे से इसको मिला लिया है और एक ये डो बनकर तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब क्या करेंगे हम इसको जैसे आटे की लोई लेते हैं ना उसी तरीके से हम ले लेंगे। अच्छा, आपको अगर टिक्की बनानी है तो आप टिक्की बना सकते हैं, नहीं तो आप बॉल्स भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने जैसे आलू की टिक्की नहीं बनती उसी शेप में मैंने इसको बना लिया है। आप चाहो तो इसको बॉल साइज़ में भी कर सकते हैं। तो ये देखिएगा, इसी तरीके से मैं सारी टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर लूँगी। तो चलिए दोस्तों, मैं इसको बनाकर तैयार कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं सारी टिक्कियाँ मैंने बनाकर तैयार कर ली हैं। तो चलिए दोस्तों, एक मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। ये देखिए दोस्तों, कितने अच्छे से हमारी तैयार हो चुकी है ना टिक्कियाँ, परफेक्ट तरीके से बनी है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसको फ्राई करने के लिए हम इसका गेहूँ के आटे का बनाएँगे घोल। तो चलिए दोस्तों, लेते, ले लेते हैं अपना मिक्सिंग बोल। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने मिक्सिंग बोल ले लिया है। अब यहाँ पे एक कटोरी लेंगे गेहूँ का आटा और मिक्सिंग बोल में मैं डाल दूँगी। डालने के बाद क्या करेंगे, इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से फेंट लेंगे चम्मच से। अच्छा दोस्तों, इसमें ना थोड़ा थोड़ा पानी करके ही डालना। अगर आप एक साथ पानी डाल देंगे ना तो इसमें लम्स पड़ जाएँगे, फिर हमारा जो बैटर है ना वो अच्छा नहीं बनेगा, उससे हमारा नाश्ता भी बहुत बेकार बनेगा। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ही इसको अच्छे से फेंट लेना है। तो जैसे मैं फेंट रही हूँ ना, आपको उसी तरीके से फेंट लेना है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारा जो बैटर है ना स्मूथ बनकर तैयार हो चुका है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे नमक डालेंगे। नमक आप ध्यान से डालना क्योंकि हमने टिक्कियों में भी डाला है ना, इसलिए ध्यान से डालना। अब एक पिंच करके गरम मसाला डाल देंगे और आधी चम्मच डाल देंगे किचन किंग मसाला, थोड़ा सा हरा धनिया की पत्तियाँ डाल के उसको अच्छे से फेंट लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारा जो बैटर है ना बहुत ज़्यादा थिक हो चुका है। तो अब इसको क्या करेंगे, हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। डालने के बाद इसको अच्छे से फेंट लेंगे और कंटिन्यू इसको अच्छे से फेंटते जाएँगे। अच्छा दोस्तों, आपसे एक बात कहना चाहूँगी, आप आटे की जगह ना बेसन भी ले सकते हैं। बेसन से भी बहुत ही अच्छा नाश्ता बनेगा। तो यहाँ पे मैंने हेल्दी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आटे का ही यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से मैं इसको बैटर को एकदम से फेंट रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा बैटर बनकर तैयार हो चुका है। जैसे ब्रेड पकौड़े का होता है ना, उसी तरीके से मैंने बैटर बनाकर तैयार कर लिया है। आपको उसी तरीके से कर लेना है। तो फ्रेंड्स, अब क्या करेंगे, जो टिक्कियाँ है ना, हम इसमें डीप करके फ्राई करेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब फ्राई करने के लिए चलते हैं अपनी गैस की तरफ। सो फ्रेंड्स, गैस पे हमने पैन रख दिया है, फ्लेम को ऑन कर दिया। आप चाहो तो इस पर कढ़ाई भी रख सकते हैं, बट यहाँ पे मैंने पैन रखा है और यहाँ पे हम रिफाइंड ऑयल डालेंगे। और डालने के बाद यहाँ पे हम गाइस सेलो फ्राई करेंगे, तो इसलिए थोड़ा रिफाइंड डाला है। अब इसको अच्छे से गर्म होने देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारा जो रिफाइंड है ना, रिफाइंड ऑयल बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। अब क्या करेंगे, बैटर को लेंगे और टिक्की को इसमें डालेंगे बैटर में, और इस तरीके से इसको डीप करके और इस तरीके से आपको डाल देना है पैन में। तो गाइज़ आराम से डालना क्योंकि जो हमारा रिफाइंड ऑयल है ना बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है, तो आराम आराम से मैं इस तरीके से डाल दूँगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम एक साथ तीन फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैं तीन टिक्कियाँ डाल के अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ। तो चलिए दोस्तों, इसको नीचे से अच्छे से सिकने देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं नीचे से अच्छे से सिक चुकी है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं इसको अच्छे से पलट लूँगी इस तरीके से। तो आपको आराम से ही पलट लेना है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए कितने अच्छे से हमारी जो टिक्कियाँ अच्छे से सिक चुकी हैं। तो इनको मैं स्पैचुला से इस तरीके से अलग कर लूँगी। ये देखिए दोस्तों, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारी दोनों तरफ से टिक्कियाँ बन सिक्का तैयार हो चुकी हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको पलट के भी दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं परफेक्ट तरीके से हमारी टिक्कियाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं एक एक करके इनको निकाल लूँगी। तो इसको ना तेल निचोड़ते हुए अच्छे से निकालेंगे ताकि इनमें तेल बिल्कुल ना रहे।
तो चलिए दोस्तों, अब हम दूसरे बैच में भी इसी तरीके से सेम प्रोसेस से डालेंगे ये टिक्कियाँ। डाल के इसको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसको नीचे से अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं नीचे से अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो मैं इनको पलट दूँगी टिक्कियों को और उसी प्रोसेस से अच्छे से इनको फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए दोनों तरफ़ से हमारी टिक्कियाँ अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। आप देख सकते हैं कलर कितना प्यारा आ गया है ना। तो चलिए दोस्तों, अब क्या करेंगे, एक एक करके इसको फिर से हम निकाल लेंगे। तो टिक्कियाँ हमारी बनकर तैयार हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इनकी फटाफट से हम कर लेते हैं प्लेटिंग। सो फ्रेंड्स, गर्मा गर्म हमारे गोभी और गेहूं के आटे की टिक्कियां बनकर तैयार हो चुकी हैं। कितना बढ़िया नाश्ता लग रहा है और आप ना इसको हरे धनिया की चटनी से खाएंगे ना गाइस, बहुत ही मज़ा आ जाता है। आप चाहो तो इसको सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बट भाई मैंने तो यहाँ पे हरे धनिया की चटनियाँ बनाई है भाई, बहुत ही यमी टेस्टी लग रही है। तो गाइस आप भी इस तरीके से एकदम यूनिक तरीके से आपके बच्चे अगर गोभी ना खाते हो ना और गोभी के पराठे ना खाते हो या गोभी के पकौड़े नहीं खाते हो तो एक बार ये टिक्कियाँ बनाकर खिलाइएगा, बहुत ही मज़ेदार लगती हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो एक बार ट्राई ज़रूर करना, हमने एकदम यूनिक तरीके से बनाई है। तो गाइज़ एक बार ज़रूर ट्राई करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे ना तो बाकी भी लोग भी अच्छे से अपने फ्रेंड्स में शेयर करेंगे ना तो वो भी बनाकर खाएंगे ना तो मज़ा आ जाएगा उनको भी। तो एक बार ट्राई करना। तो फ्रेंड्स मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया ये टिक्की का नाश्ता, सॉरी ये गोभी का नाश्ता बहुत ही मज़ेदार लगा है। तो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको अभी ये टिक्कियाँ तोड़ के भी दिखा देती हूँ। तो चलिए मैं एक टिक्की लेके दिखा देती हूँ। ये देखिए दोस्तों, तो आप देख सकते हैं नीचे से भी अंदर से भी कितनी अच्छे से सिक चुकी हैं। तो चलिए दोस्तों, मेरे पे तो रुका नहीं जा रहा, तो मैं इसको खा के आपको बता देती हूँ फटाफट से कि टिक्कियाँ कैसी लगी है। तो मैंने हरे धनिया की चटनी से लगा के खाती हूँ, तो दोस्तों मुंह में जाता है। हम्म, गाइस मज़ा आ गया। तो गाइस आप ठंड के मौसम में ये चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, आप breakfast में भी खा सकते हैं और आप इसको इवनिंग के स्नैक्स में भी बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही यमी मज़ेदार बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। सो फ्रेंड्स, आज का हमारा गोभी और गेहूं के आटे का ये नाश्ता आपको कैसे लगा? अच्छा लगा हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, भर भर के लाइक कर देना, बिल्कुल भी कंजूसी मत करना भाई। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि हमारा ये गेहूं के आटे और गोभी का नाश्ता आपको कैसा लगा। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सकें और एंजॉय कर सकें। गाइस फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच. बड़े हो तो आशीर्वाद दे, ढेर सारा प्यार दे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू recipe के साथ। Bye bye, take care, love you.